हेलो गैस कैसे हैं आप लोग स्वागा थे आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गैस की IQZ7 Pro फोन में आप लोग कॉल वेटिंग कैसे कर सकते हो अगर आपके पास एक IQZ7 Pro फोन है और इस फोन में जो ही आपको कॉल वेटिंग करना है अगर आपके फोन में जो है आप लोग अल्रेडि किसी के साथ कॉल पर बात कर रहे हो तो आपके फोन में अगर और एक call आता है अगर आपके फोन में वो जो second call आ रहा है गैसा आपके फोन में वो आपके फोन में show नहीं हो रहे ठीके गैसे यहापर आपको notify नहीं हो रहे लेकिन बहुत सारे फोनों में आपने देखा होगा जो second call होता है वो यहापर display में show हो जात लास तक देखिए और अगर वीडियो पसान आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लिजिए तो चलिए गईज वीडियो को स्टार्ट करते हैं कॉल वेटिंग करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस फॉन के एप्लिकेशन को ओपेन कर लेना है जिससे आप लोग कॉल करते हो open करती यहापर three dot option मिलेगा three dot पे क्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद settings का option हैगा settings पे क्लिक करेंगे क्लिक करती ही यहापर calling accounts का option मिलेगा calling accounts के option पे क्लिक कर दीजिए जिस भी sim में आपको call waiting करना है उस sim पे क्लिक कर देंगे क्लिक करते ही additional settings का option है गा additional settings पर क्लिक करेंगे क्लिक करते ही यह आपर थोरा सा loading होगा और यह जो call waiting का option है वो visible होगा थोरा सा wait करेंगे उसके बाद देख सकते call waiting का option आ गया है इसको हम click करके on कर देंगे on करते ही देख सकते हैं during a call notify me of incoming calls जब भी आप लोग जो है already call पर बात कर रहे होंगे तो आपके फोन में और एक call आएगा तो आपके फोन में वो call भी show हो जाएगा तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने IQZ7 pro phone में आप लोग call waiting कर सकते हो तो कैसा लगा गए साप लोगों को